हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज मैं आपको अपने dahlia के फ्लावर प्लांट दिखा रही हूँ। अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिएगा। बेल आइकन दबाना ना भूलें, जिससे मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँचे। तो ये देखिए, मैं मेरे वहाँ dahlia में कितनी ज़्यादा फ्लावरिंग हो रही है, पूरा प्लांट फूलों से भरा हुआ है। और मैंने इनको लगाते हुए भी आपको दिखाया था, अभी जनवरी में ही मैंने ये प्लांट लगाए थे। और ये देखिए कितनी ज़्यादा इसमें फ्लावरिंग हो रही है, पूरा प्लांट कलियों से भर गया है और इतनी ज़्यादा इसमें फ्लावरिंग हो रही है। देखिए एक ही प्लांट में 10 से 12 प्लांट ये कलियाँ आई हुई हैं और देखिए इतनी ज़्यादा कलियाँ आई हैं और एक एक करके सारे फ्लावर खिल रहे हैं। अभी बीच में हमारे वहाँ बारिश हुई थी तो काफ़ी जो इसमें फ्लावरिंग हो गई थी वो गिर गए हैं फूल, तो मैंने उनको हटा दिया है। तो इस ढंग से देखिए कितनी ज़्यादा फ्लावरिंग हो, अभी इस प्लांट में देखिए कलियाँ बन गई हैं और इसमें अभी फ्लावर खिला नहीं है और बिल्कुल खिलने के लिए तैयार है। देखिए कितने ज़्यादा इसमें कलियाँ आई हैं। इस ढंग से हम dahlia के प्लांट को को लगाएं और इसकी केयर हम मैं किस ढंग से करती हूँ मैं आपको बताती हूँ। और ये देखिए कितने खूबसूरत इसके कलर हैं। dahlia में काफ़ी कलर वैरायटियाँ मिल जाती हैं, काफ़ी कलर के फ्लावर प्लांट इसमें मिलते हैं और ये देखने में बहुत ज़्यादा खूबसूरत दिखाई देते हैं और उनका साइज़ भी काफ़ी बड़ा होता है। और ये जो इनकी टहनियाँ हैं dahlia की, वो इन फ्लावर को सहन नहीं कर पाती हैं, तो इसमें कोई स्टिक या कोई सहारा आपको देना होगा जिससे कि ये ये रुक जाए, नहीं तो ये हमारी जो प्लांट की टहनियाँ हैं और ब्रांच है वो टूटने का डर रहता है, क्योंकि फ्लावर इतने बड़े होते हैं वो सहन नहीं कर पाते हैं। इसीलिए dahlia डाली में लगने वाला एक फूल है, इसीलिए इसे dahlia कहते होंगे, कहा जाता होगा। ये देखिए कितना बड़ा फूल है और पतली सी इसकी टहनियाँ हैं, लचीली टहनियाँ हैं और इसमें एक स्टिक मैंने लगाई हुई है फ्लावर को रोकने के लिए। और देखिए कितने ज़्यादा फ्लावरिंग हो रही है। तो इस समय जब फ्लावरिंग का समय हो और dahlia flower आने लगे हैं तो स्टार्टिंग में ही आप इसको कंपोस्ट दें, क्योंकि इस समय इसको न्यूट्रिशन की काफ़ी आवश्यकता होती है। तो मैं तो इसमें पत्तियों से बनी हुई खाद ही अपने प्लांट में देती हूँ और ये खाद भी मैं खुद ही बनाती हूँ। जो मेरे वहाँ से गार्डन से पत्तियाँ निकलती हैं उनको मैं कंपोस्ट करके जो खाद बनती है उसको ही मैं इसमें देती हूँ। समय समय पर इसमें नीम ऑयल का स्प्रे करें। नीम ऑयल का स्प्रे प्लांट के लिए काफ़ी अच्छा रहता है। एक तो प्लांट में कीड़ा मकोड़े और फंगस का अटैक नहीं होता है और प्लांट भी काफ़ी स्वस्थ रहते हैं। तो समय समय पर आप अपने प्लांट में नीम ऑयल का स्प्रे करें। देखिए मेरे प्लांट कितने स्वस्थ हैं और कितने खूबसूरत दिखाई दे रहे हैं। पत्तियां देखिए कितनी साफ़ सुथरी एकदम बिल्कुल क्लियर है, क्लीन एकदम है। देखिए फ्लावर देखिए कितने खूबसूरत दिखाई दे रहे हैं।
तो इस ढंग से आप अपने प्लांट में नीम ऑयल का और नीम की खली का इस्तेमाल करें, जिससे कि आपके प्लांट काफ़ी चमकीले, चमकदार दिखाई देंगे और स्वस्थ दिखाई देंगे, देखने में बहुत ही ज़्यादा आकर्षक दिखाई देंगे। तो इस ढंग से मैं अपने प्लांट में समय समय पर नीम ऑयल का स्प्रे करती रहती हूँ। हल्की गुड़ाई करने के बाद नीम की खली भी अपने प्लांट में डालती हूँ। तो आज मैं आपको दिखाऊंगी कि मैं अपने प्लांट में आज डाल रही हूँ गुड़ाई करके। इस सारे प्लांट की मैं गुड़ाई कर रही हूँ और गुड़ाई करने के बाद मैं इसमें डाल रही हूँ कंपोस्ट। तो इसे आप लिक्विड फर्टिलाइज़र भी दे सकते हैं और मैं दे रही हूँ इसे पत्तियों से बनी खाद। देखिए इस ढंग से हल्की हल्की गुड़ाई कर लेंगे, ज़्यादा गहराई में हम नहीं करेंगे, हल्की मिट्टी इसकी भुरभुरी करके और इसमें मैं दे रही हूँ कंपोस्ट। फ्लावर का साइज़ देखिए बिल्कुल थाली के बराबर हो गया है और सहन नहीं हो पा रहा। मैंने पीछे से एक लकड़ी लगा दी है जिससे फ्लावर को रोक लिया है और ये देखिए पत्तियों से बनी खाद है और मैं इसमें ये दे रही हूँ। आज हर गमले में मुझे डालनी है हल्की हल्की गुड़ाई करके और मैं समय समय पर इसमें गुड़ाई करते रहती हूँ और थोड़ी सी खाद इसमें देती हूँ। अभी मैंने पंद्रह दिन पहले ही इसमें मस्टर्ड केक फर्टिलाइज़र दिया था। तो जैसे ही मैं मस्टर्ड केक फर्टिलाइज़र बनाती हूँ तो जितने भी मेरे प्लांट हैं उनमें सभी में मैं एक साथ ही डाल देती हूँ और उसके बाद फिर इसमें हल्की गुड़ाई करके और तब मैं इसमें फिर से थोड़ी सी कंपोस्ट देती हूँ। तो इसे दो तीन बार ऐसा करना पड़ता है, फिर इसको ज़रूरत नहीं है, फिर ये अपना भी फ्लावरिंग करता रहेगा और प्लांट में कलियाँ आ जाती हैं तो खूब सारी फ्लावरिंग इसमें होने लगती है। तो देखिए, और इस समय इसको कंपोस्ट की आवश्यकता है तो आप इसे कंपोस्ट अवश्य दें। आप लिक्विड फॉर्म में भी इसको दे सकते हैं, जैसे ये खाद है इसको घोल के आप दे दें और घोल के ज़्यादा प्लांट में ज़्यादा असरदार होती है और बहुत जल्दी फ्लावरिंग होती है घोल कर फर्टिलाइज़र देने से। तो इसमें समय समय पर मस्टर्ड के फर्टिलाइज़र और ये गोबर से जो सड़ी खाद है इसको घोल कर भी आप इसमें दे सकते हैं। मैं इस समय इसमें ऐसे ही खाद देते रहती हूँ और उसको गुड़ाई दे करते रहती हूँ। dahlia को जब आप लगा रहे हैं तो इसे ऐसी जगह पर रखें जहाँ सुबह की धूप इस प्लांट को मिले। जितनी सुबह की धूप इस प्लांट को मिलेगी उतनी अच्छी इसमें फ्लावरिंग होगी। देखिए डबल फ्लावर आया हुआ है, एक उस साइड से खिल गया, एक इस साइड से, और सहन नहीं कर पा रहा है पेड़। पेड़ बहुत छोटा सा है और मैंने पीछे से लकड़ी लगाई हुई है, एक स्टिक लगाई है जिसके सहारे ये खड़ा हुआ है। अगर मैं ना लगाऊं तो ये प्लांट टूट जाएगा, गिर जाएगा। तो इसको एक सपोर्ट की आवश्यकता होती है। आप छोटी छोटी टहनियाँ इसमें सूखी लकड़ी की आप लगा दें और इसको सपोर्ट के सहारे खड़ा करें, क्योंकि इसकी जो टहनियाँ होती हैं बहुत लचीली होती हैं।
तो dahlia को आप तीनों प्रकार से लगा सकते हैं। आप इसके बीज बनाकर भी इसे लगा सकते हैं। कटिंग से लगाना बहुत ही आसान है। आप इसकी कटिंग जब भी लगाएं, आप बरसात के मौसम में लगाएं। अगर आपके पास मदर प्लांट है तो उसकी कटिंग आप अगस्त सितंबर में ले लें, तो दिसंबर तक आते आते आपके वहाँ फ्लावरिंग शुरू हो जाएगी। और अगर आप बीज से तैयार करना चाहते हैं तो ये फूल सूख जाएं तो इनकी जो पत्तियां होती हैं झड़ जाती हैं, तो पीछे से जो कली जैसी होती है उसको आप रहने दें, उसमें बीज तैयार हो जाता है। और फिर तीसरा यह है कि ये जब मैच्योर हो जाता है प्लांट तो इसमें गांठें बनने लगती हैं, बल्ब बनने लगते हैं, तो आप उनसे भी, बल्ब से भी ये प्लांट ग्रो कर सकते हैं। तो dahlia को कटिंग से लगाना बहुत ही सरल है, आप कटिंग से भी इसके प्लांट लगा सकते हैं। सर्दियों में फ्लावरिंग करने वाला सबसे बड़ा और खूबसूरत फ्लावरिंग प्लांट है dahlia. ये डाली में लगने के कारण इसे dahlia कहा जाता है। देखिए dahlia बहुत ही हल्की सी डाली में लगता है और लटक के जाता है नीचे की ओर, और इसे सपोर्ट के सहारे ही ऊपर किया जाता है। इस ढंग से आप अपने dahlia के प्लांट की केयर कर सकते हैं और समय-समय पर इसमें कंपोस्ट और नीम ऑयल का स्प्रे आप करते रहें और पानी भी इस प्लांट को दीजिए। पानी हम प्लांट में सूखने ना पाए, मॉइस्चर बना के रखें, नहीं तो ये पत्तियां इसकी झूल जाएंगी और प्लांट नीचे को लटक जाएगा और फ्लावर भी जल्दी से पत्तियां गिरा देगा। तो पानी भी इस प्लांट में डालते रहें। Thank you दोस्तों।